आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, आइए यह प्रश्न हल करते हैं। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सबसे उपयुक्त उत्तर वाले उचित विकल्प चुनिए। समस्याओं का हल ढूँढने की क्षमता एक क्षमता पर एक अध्ययन किया गया। इसमें भारत में तीन तरह के बच्चों के बीच तुलना की गई। एक तरह के बच्चे जो दुकानदारी करते हैं और स्कूल नहीं जाते, ऐसे बच्चों को दुकान संभालते हैं और स्कूल भी जाते हैं। और तीसरा समूह उन बच्चों का था जो स्कूल तो जाते हैं पर दुकान पर कोई मदद नहीं करते। उनसे गणना के तथा इबारती सवाल पूछे गए। दोनों ही तरह के सवालों पर इन स्कूली बच्चों ने दुकानदार नहीं है। मौखिक गणना या मन गणित का प्रयोग बहुत कम किया। बनिस्बत उनके जो दुकानदार थे बच्चे स्कूली बच्चे ने ऐसी गलतियाँ भी की जिनका कारण नहीं समझा जा सका। इससे यह साबित होता है कि दुकानदारी से जुड़े हर बच्चे हिसाब लगाने में गलती नहीं कर सकते, क्योंकि उसका सीधा असर उनके काम पर पड़ता है। जबकि स्कूलों के बच्चे वही हिसाब लगाने में अक्सर भयंकर गलतियाँ कर देते हैं। इससे यह स्पष्ट होता है कि जिन बच्चों के रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस तरह के सवाल से जूझना पड़ता है, वे अपने लिए ज़रूरी गणितीय क्षमता हासिल कर लेते हैं। लेकिन साथ ही इस बात पर भी गौर करना महत्वपूर्ण है कि इस तरह की दक्षताओं एक स्तर तक और एक कार्य क्षेत्र तक सीमित होकर रह जाती है। इसलिए वे सामाजिक व सांस्कृतिक परिवेश से जो ज्ञान को बढ़ाने में बढ़ाने में मदद करते हैं, वही उस ज्ञान को संकुचित और सीमित भी कर सकते हैं। प्रश्न में क्या पूछा गया कि एक प्रत्यय का उदाहरण है। हमारे विकल्प दिए गए सांस्कृतिक, चूकी, सीमित, संकुचित। ठीक है तो हम प्रश्न को हल करते हैं। एक प्रत्यय का उदाहरण क्या है? प्रत्यय पहले समझते हैं, प्रत्यय होता क्या है? जो किसी शब्द के अंत में आकर उस शब्द के विभिन्न अर्थ में प्रकट करते हैं तो उसे हम प्रत्यय कहते हैं। तो एक प्रत्यय किसमें जुड़ा है? तो जैसे पहले हम सांस्कृतिक का करेंगे। सांस्कृतिक में कौन सा प्रत्यय जुड़ा है? तो संस्कृत प्लस इक। ठीक है तो इसमें इक प्रत्यय लगा है। संस्कृत में कौन सा प्रत्यय लगा है? इक प्रत्यय लगा हुआ है। ये मूल शब्द हो गया, ये प्रत्यय हो गया है। प्रत्यय, ठीक, और ये मूल शब्द हो गया। तो इक प्रत्यय का उदाहरण कौन सा है? सांस्कृतिक जो है हमारा इक प्रत्यय का उदाहरण है। अन्य विकल्प देखेंगे, चूकी चूकी का प्रत्यय नहीं हो पाएगा। सुमित, जो सीमित है, सीमित का अगर हम प्रत्यय करेंगे, अगर हम इसका प्रत्यय निकालेंगे तो क्या होगा? सीमा प्लस सीमा प्लस इत। तो इसमें क्या, कौन सा प्रत्यय लगा है? इसमें इत प्रत्यय लगा हुआ है। और जो सकुंचित है, सकुंचित का अगर करेंगे तो शंकु प्लस शंकु प्लस इत, इसमें भी इत प्रत्यय लगा हुआ है। तो ये दोनों शब्द में इत प्रत्यय लगा है। जो हमारा पहला वाला विकल्प है सांस्कृतिक, इसमें इक प्रत्यय लगा हुआ है। तो हमारा इस प्रश्न का जो पहला वाला विकल्प होगा, ये पहला वाला विकल्प सही उत्तर होगा। दूसरा, तीसरा और चौथा वाला गलत होगा। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।